नमस्कार दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि मेरा जो ससुराल है वो मुझाफ़ापुर में है तो इस पार मैं जब मुझाफ़ापुर गई तो मुझे वहां का एक बहुत ही लोकपुरिय और परसिद मंदिर है जो बहुत ही पुराना है अकॉर्डिंग टू हिस्ट्री यह तीन सो साल पुराना मंदिर है जिसको बाबा गरीबनात मंदिर भी कहा जाता है तो वहां जाने का मौका मिला मैं पहले भी यहां जा चुकी हूं बट इस पर मैंने आप सब के लिए वीडियो बनाने का सोचा तो यह जो है बाबा गरीबनात अधाम का मंदिर जो आप देख रहे हैं उसी के लिए है ज्यादा भी लगते हैं जहां पर एक बहुत पुराना शिवलिंग है जिस पर लोग जल डालते हैं स्पेशली सावन के टाइम पर यह बहां की जो पूजा पाठ होते रहते हैं लोग अपना मानते हैं वहां जाकर तो हमने अपने बेटे का कुछ पूजा माना हुआ था तो वहां जाकर जो हमें अपने फैplatz के साथ अब हूजा अर्चन हमें लोग जो कुव हैं से जल लेकर मुझ़े वीस सुभा प्राप्त हुआ तो इस मंदिर के बारे में यह मानना है कि यह मंदिर यहां बीक जंगल था जिसमें साथ पीपल के पेड़ थे तो वहां पर गरीब आदमी जब उस पेड़ को काट रहा था तो उसको पेड़ में से रक्त जैसा ब्लड जैसा पदार्थ दिखा तो और वहां के जो लैंडलॉट उस पीपल के पेड़ के पास जो मिला था तो लोग मानते हैं कि जो भी सच्चे मन से यहां पर आता है और अपनी मनता मानता है उसकी मनता जरूर पूरी होती है तो भगवान की महर से हमारी भी कुछ मनता पूरी हुई थी तो इसकी वज़े से हम लोग वहां पर अपने के साथ महाँ पूजा की तो यह जो आपको पिक्चर दिख रही है यह उसी पूजा के द्वरान है जो हमें स्वभाग्य प्राप्त हुआ कि हम गरीबनात स्थान जाकर पूजा कर सकते हैं तो यह काफी भीड होती है तो उसे में आपको अपना एक कॉर्णर चुन लेना होता पंडी जी होते हैं जो पूजा में अपकी मदद करते हैं तो यह जो पिक्चर आप देख रहे हैं मेरे लारती की देख रहा है पंडी जी की मेरे बेटे की तो उन्होंने बहुत बहुत जी और सासूमा जो है वो रिचुल्ज के साथ यह पूजा कर रहे हैं जिसकी आप वीडियो देख रहे हैं तो अप देख रहे हैं कितना सूदर लगए के ले के पत्ते बांध रखे हैं और बंडी जी अभी डाल रहे हैं और मेरे बेटा यह जो है आग्टो पर रेल में साथ में मेरी मदल और चाची की दिखा दिरी है कहने को यह सिरफ वीडियो है बट मैं हमेशा अपनी मेमरीज को यूट्यूब में डाल देती हूं जो लोग बहां जाएं उनको भी नॉलेज हो कि यहां पर यह जो मंदिर है इसके बारे में पता हूं कि क्या हो कैसे डिसकवर हुआ था इसकी मनता क्या है मेरे लिए भी यह मेमरीज कर रहा हूं देती है मेरे लिए रहा हुआ करो और देती है कर दो कर दो हुआ हुआ है मेरे एक विश्वाश है कि जैसा ही देश हो वैसा भेश हो तो आप देख सकते हैं आप मुझे वैस्टर में देखते हैं और यहां पर आप मुझे अपने भिहारी अफ्तार में देख पा रहे हैं चीक है दोश्तों जल्दी में देंगे अगले वीडियो के साथ कि भाश में देख सकते हैं